Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, इस वीडियो में मैं आपको mop up round की एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताऊंगा जो ऑल इंडिया के लिए होना है। इसमें all india quota की सीटें रहेंगी और ओपन कोटा की यानी एम्स जिपमर की सीटें रहेंगी। तो इसमें हम category wise expected cut off की बात करेंगे। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि आप मेरे चैनल पर फेथ कर सकते हैं, क्योंकि जो मेरी प्रीवियस ईयर की कट ऑफ रही है 2020 की, वो बिल्कुल एक्यूरेट रही है और इस साल की जो 21 की कट ऑफ रही है first round और second राउंड की, उसमें सिर्फ दो ही मार्क्स का अंतर रहा है, बिल्कुल एक्यूरेट गई है। मैं आपको यहां पहले प्रूफ के साथ बता देता हूं, फिर आपको mop up round की कट ऑफ बताऊंगा। तो मैंने 5 नवंबर 2021 को आज से 4 महीने पहले ही वीडियो बना करके ये बता दिया था कि first round की जो कट ऑफ रहेगी वो क्या रहेगी और second राउंड की कट ऑफ क्या रहेगी। तो सबसे पहले हम first round की कट ऑफ देख लेते हैं। जनरल कैटेगरी की मैंने हमने four sorry six hundred fourteen predict की थी, वो गई है 612, यानी यहाँ दो मार्क्स का अंतर आया है। ईडब्ल्यूएस की 609 प्रोडिक्ट की थी, 608 रही है, यहाँ एक मार्क्स का अंतर आया है। ओबीसी की 608 की थी, गई है 601, यानी कि यहाँ पर दो मार्क्स का अंतर रहा है। एससी और एसटी में जरूर सात मार्क्स का फर्क रहा है, ये मैं इस बात को मानता हूं। यहाँ पर अब हम लास्ट राउंड हुआ करता था जब हमने ये वीडियो प्रेडिक्ट किया था चार महीने पहले, तब second राउंड लास्ट राउंड हुआ करता था, तो second राउंड की ये कट ऑफ मैंने प्रेडिक्ट की थी। तो जनरल कैटेगरी की 605 की थी, गई थी 603। इसके बाद में ओबीसी कैटेगरी की 600 अभी गई है 602 मार्क्स। ईडब्ल्यूएस की 601 की थी, अभी 601 ही की है। मेरा कहने का मतलब ये है, मैं आपको ये प्रूफ इसलिए दिखा रहा हूं कि आप हमारी mop up round की एक्सपेक्टेड कट ऑफ पर फेथ कर सकते हैं। अब हम यहां पर बात करेंगे कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या जा सकती है mop up round की। तो इसमें जो mop up round की कट ऑफ जाएगी वो यूआर कैटेगरी 600 मार्क्स पर रहने की संभावना है। अभी सिर्फ इसमें तीन मार्क्स का ही डिफरेंस क्यों रह रहा है, मैं इसका रीजन आपको बता देता हूं। क्योंकि काफी सीटें वैकेंट होके आएंगी इसमें mop up round में, और अभी इस साल जो स्टेट में सीटें जा नहीं रही हैं, mop up round ही कंडक्ट होना है ऑल इंडिया का, लेकिन इसमें वो कैंडिडेट भी शामिल होंगे जिन्होंने स्टेट के second राउंड में ज्वाइन कर लिया है, वो भी चॉइस फिल करेंगे, सीटें उनको भी seat अलॉट होगी, इसलिए इसमें ज्यादा डिफरेंस नहीं रहेगा। उसमें जो stray vacancy round में तो काफी सीटें निकल के आएंगी, क्योंकि जिन्होंने स्टेट में ज्वाइन कर रखा है वो स्टूडेंट ऑल इंडिया में ज्वाइन नहीं करेंगे, तो उसमें तो स्ट्रे में तो काफी सीटें आएंगी, लेकिन इसमें ज्यादा कट ऑफ डिफरेंस नहीं रहने का यही कारण है। ओबीसी कैटेगरी की 598 जा सकती है, ईडब्ल्यूएस की 597 जा सकती है, एससी की 485 जा सकती है, एसटी की 470 कट ऑफ जा सकती है। तो ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है mop up राउंड के लिए। और बाकी जो stray vacancy round के लिए क्या रहेगी इसका हम बाद में वीडियो बना के बता देंगे। तो देखते हैं, अभी mop up राउंड है होना है वो अभी टेंथ मार्च से 22 से इसके registration हो रहे हैं और इलेवन मार्च से चॉइस फिल हो रही है। मैं आपको यहां बता दूं कि stray vacancy round में कोई न्यू registration नहीं होता है। अगर आपको स्ट्रे में भी पार्टिसिपेट करना है तो mop up में ही registration करना होगा। तो ये कंडीशनें थी कुछ। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।